हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन अंतरिक्ष विभाग इसरो से vacancy आई है, परमानेंट गवर्नमेंट job रहने वाली है। और यहाँ पर अगर हम बात करें टेंथ पास, ट्वेल्थ पास और ग्रेजुएशन, इसके अलावा पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अलग-अलग पोस्ट रहेगी, तो बिल्कुल परमानेंट सरकारी नौकरी रहेगी। इसरो के बारे में आप सभी जानते हैं। 10 फरवरी 2024 को एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है, हिंदी इंग्लिश दोनों में है, जिसमें भी आपको सही लगे तो डिटेल में जो है इसे देखिएगा। अगर आप अप्लाई कर सकते हैं तो बिल्कुल अप्लाई करें। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है विषय क्षेत्र है, रिक्त पदों की संख्या है, अनरिजर्व में कितनी vacancy है ये बताई गई है। उसके बाद क्वालिफिकेशन है, क्या काम करना होगा यहाँ पर लिखा हुआ है, और चयन का तरीका क्या रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर सिलेक्शन तो आप लोगों का रिटन एग्जाम ही होगा। काफी अच्छी सैलरी भी यहाँ पर जो है रहती है। सबसे पहले देख लेते हैं, अगर कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। गणित विज्ञान एक vacancy है अनरिजर्व कैटेगरी की, कोई भी अप्लाई कर सकते हैं। गणित विज्ञान या अनुपयुक्त गणित विज्ञान में एमएससी, एमएससी आपका चाहिए, या फिर समतुल्य स्नातकोत्तर के साथ कुल मिलाकर 65% अथवा 10 स्केल पर 6.84 सीजीपीए या सीपीआई ग्रेडिंग के साथ बीएससी में फर्स्ट डिवीजन आपकी होनी चाहिए। क्या काम करना होगा? अंतरिक्ष उड़ान गति की सॉफ्टवेयर विकास, मॉडलिंग एवं विश्लेषण। नेक्स्ट जो है भौतिक विज्ञान में एक vacancy है अनरिजर्व कैटेगरी में, यहाँ पर भी जो है वो एमएससी आपकी चाहिए। ठीक है, कंप्यूटर साइंस की जो है वो 6 vacancy है। क्वालिफिकेशन क्या कहा गया है, तो मान्यता प्राप्त राज्य बोर्ड से किसी भी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकेंगे। तो मान्यता प्राप्त राज्य बोर्ड से कंप्यूटर विज्ञान इंजीनियरिंग डिप्लोमा में फर्स्ट डिवीजन आपकी यहाँ पर मांगी गई है। साइंटिफिक असिस्टेंट की जो vacancy है, अगर आपने बीएससी रसायन विज्ञान में केमिस्ट्री में फर्स्ट डिवीजन के साथ आपने पास किया है, तो बस इतना ही मांग रहे हैं। मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्था से बीएससी स्नातक ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए फर्स्ट डिवीजन के साथ। तो कुल जो है यहाँ पर रिक्त पदों की संख्या 2 है। इसमें जो है अनरिजर्व कैटेगरी की एक है, अनुसूचित जनजाति की एक है और एसटी की भी एक vacancy है। अगर आपने फिजिक्स में स्नातक फर्स्ट डिवीजन के साथ किया है तो आप यहाँ पर फिजिक्स सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी जो है वो पदों की संख्या 2 है।
साइंटिफिक असिस्टेंट में गणित विज्ञान के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो बीएससी आपका गणित विज्ञान में होना चाहिए फर्स्ट डिवीजन के साथ में। लाइब्रेरी असिस्टेंट की एक पोस्ट है जिसमें ग्रेजुएशन प्लस मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्था से ग्रंथालय विज्ञान या ग्रंथालय व सूचना विज्ञान या समतुल्य में प्रथम श्रेणी में स्नातकोत्तर, तो यहाँ पर मास्टर डिग्री आपकी होनी चाहिए। उसके बाद जो है कुक, फायरमैन, ये आप देख सकते हैं जो vacancy है, और हैवी व्हीकल ड्राइवर की vacancy है। बाकी और भी देख लेते हैं इंपॉर्टेंट चीजें। सैलरी जो है यहाँ पर बिल्कुल मेंशन की गई है, एज वगैरह सारी चीजें बताई गई है। अगर साइंटिस्ट, साइंटिफिक असिस्टेंट, वैज्ञानिक सहायक, इसके लिए आप, अगर आप अप्लाई करते हैं तो उम्र जो है 18 से 35 वर्ष रहेगी। आयु सीमा में छूट बिल्कुल यहाँ पर भारत सरकार की नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जो भी दी जाती है कैटेगरी वाइज वो बिल्कुल दी जाएगी। लेवल सेवन के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी। सैलरी आप देखें forty four thousand nine hundred per month, और यहाँ पर जो है जो सरकार की तरफ से अन्य भत्ते होते हैं वो भी आपके यहाँ शामिल होंगे। लाइब्रेरी असिस्टेंट की जो vacancy है उसमें जो है उम्र सीमा 18 से 35 है, लेवल सेवन के अकॉर्डिंग यहाँ पर भी सैलरी रहेगी और काफी अच्छी सैलरी जो है ये यहाँ पर आपको मिलने वाली है। ठीक है, तो आप देख लें अगर आपका सब्जेक्ट है और कहीं पर जो है वो बीएससी कहा गया है, कहीं पर जो है पोस्ट ग्रेजुएशन आपका होना होगा। आवेदन की जो last date है 10 फरवरी 2024 से एक फरव-, एक मार्च 2024, 10 फरवरी 2024 से 1 मार्च 2024 तक जो है आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आवेदन शुल्क का भुगतान जो है यहाँ पर कितनी फीस लगेगी, तो फीस काफी अधिक है, वन थाउजेंड रुपीज जो है आप लोगों की यहाँ पर रहेगी एप्लीकेशन फीस। तो बहुत ही जो है वो अच्छे से यहाँ पर सोच समझ कर फॉर्म अप्लाई करेंगे। टू फिफ्टी रुपीज जो है यहाँ पर scientist, engineer, technical assistant and scientific assistant की रहेगी। उसके बाद जो है प्रोसेसिंग फीस भी जो है सेवन फिफ्टी यानी वन थाउजेंड आपकी यहाँ पर रहेगी। दूसरा जो है यहाँ पर जो टेक्नीशियन बी है, ड्रॉटमैन बी है, कुक, फायरमैन और ड्राइवर वगैरह है, तो इनकी जो है यहाँ पर सौ रुपये फीस और उसके बाद जो है फाइव हंड्रेड रुपीज जो है प्रोसेसिंग फीस। तो ये जो है एप्लीकेशन फीस है। इंटरनेट बैंकिंग, यूपीआई या फिर डेबिट कार्ड से आप लोग भुगतान कर सकेंगे। बाकी चीजें आप देख लें अच्छे तरीके से। और भी चयन प्रक्रिया मैंने आप लोगों को बता दिया है और अलग-अलग पोस्ट के लिए जो परीक्षा का पैटर्न है वो भी यहाँ पर दिया गया है। अप्लाई कर सकते हैं तो बिल्कुल अप्लाई करें और सोच समझ के ही करना है, क्योंकि जो फीस है आपकी वो वापस नहीं होगी।
बाकी सैलरी वगैरह आप सभी जानते हैं कि इसरो में सैलरी और यहाँ पर काम करने का जो आपका अनुभव है, बहुत ही जो है वो बड़ा अनुभव आपका यहाँ पर रहने वाला है, अगर जिस भी कैंडिडेट का यहाँ पर सिलेक्शन हो जाता है। ऑनलाइन आवेदन प्राप्त करने की अंतिम date 1 मार्च 2024 रहेगी। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.